इसके तीन चम्मच सुबह सुबह खाकर देखिए, कसम से आपके सेहत के ख़जाने की ऐसी चाबी है ये रेसिपी कि बीमारियाँ हो, बुढ़ापा हो या कमजोरियाँ हो, सब पर ताला लगा देगी। क्योंकि हेल्दी हेल्दी चीज़ों को मिलाकर मैं आपको एक ऐसी सुपर हेल्दी रेसिपी बनाना बताऊंगी जिसमें कैल्शियम, आयरन, फाइबर, पोटेशियम सारे तरह के न्यूट्रिशंस भरपूर मात्रा में मिलेंगे और एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी मिलेगी। इसलिए अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बड़े बुजुर्ग हैं या आपकी हड्डियाँ कमज़ोर है, जोड़ों में दर्द रहता है, घुटना दर्द करता है, कमर दर्द है या फिर हड्डियाँ कट-कट करती है, तब तो आपको इस मिठाई रूपी आयुर्वेदिक दवाई को ज़रूर से बनाकर खाना चाहिए। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम इसे बनाना शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, ईट Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले आप देखिए हम लेंगे यहाँ पर वन फोर्थ कप गोंद। ये किक्कर बबूल का गोंद है जिसे इंग्लिश में एडिबल गम कहा जाता है। ये इस तरह के क्रिस्टल जैसे दाने होते हैं। अगर मोटा गोंद है तो आप उसको थोड़ा सा क्रश करके ले सकते हैं, क्योंकि अब इस गोंद को हम क्या करेंगे कि मिक्सी में डालकर इसका पाउडर बना लेंगे। हमें यहाँ पर गोंद को पीसकर इसका पाउडर बना कर लेना है। तो मैंने ये गोंद को अच्छे से पीस लिया है और इस तरह से इसका पाउडर बना लिया है। अब इसके बाद हम लेंगे एक कप गुड़। यहाँ पर हम इस तरह के लाल ऑर्गेनिक शुद्ध गुड़ का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। मैंने ये एक कप बड़े टुकड़ों में इस तरह से तोड़ कर लिया है। इसको हम एक पतीले में डाल देंगे और जिस कप से हमने ये गुड़ लिया है उसी से इसमें एक कप पानी भी डाल देंगे। अगर आपको गुड़ से इसे नहीं बनाना है तो आप यहाँ पर चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये रेसिपी वैसे भी इतनी ज़्यादा हेल्दी बनने वाली है कि अगर आप इसमें चीनी भी डाल देंगे तब भी इसके फ़ायदे कम नहीं होंगे। लेकिन अगर गुड़ डालेंगे तो टेस्ट भी अच्छा आएगा और गुड़ के भी आपको फ़ायदे मिल जाएंगे। तो यहाँ पर अच्छे से ये गुड़ वाला पानी उबल गया है तो इसको अब हम साइड में रख लेंगे। फिर इसके बाद गैस पर हम एक कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून देसी घी और अच्छे से इसको गर्म कर लेंगे। फिर इसके बाद आप देखिए मैंने यहाँ पर लिए हैं आधा कप बादाम। इनको हम क्या करेंगे कि इस घी में डालकर थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसमें मैं सिर्फ बादाम का इस्तेमाल करने वाली हूँ, क्योंकि बादाम सेहत के गुणों के खजाने का भंडार होता है। इसमें सभी तरह के न्यूट्रिशंस पाए जाते हैं। अगर आप चाहें तो और भी अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर बस बादाम को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से इसमें फ्राई कर लिया है और अब बादाम थोड़े-थोड़े फटने लगे हैं। तो जल्दी से हम इनको एक थाली पर निकाल लेते हैं और जो एक्स्ट्रा घी है उसको निकालते हुए बादाम हम निकाल कर रखेंगे। अब इसी बचे हुए घी में हम क्या करेंगे कि फूल Makhana डाल देंगे। तो आप देखिए ये मैंने दो कप Makhana लिया है। इसको इंग्लिश में फॉक्सनट और लोटस सीड्स कहा जाता है। ये एक ऐसा सुपर फूड होता है जिसे कि हमें अपनी डाइट में ज़रूर से शामिल करना चाहिए, क्योंकि इसके फ़ायदों की लिस्ट इतनी लंबी है कि अगर मैं आपको बताने लगूंगी तो आप सुनते सुनते थक जाएंगे, लेकिन इसके फ़ायदे कम नहीं पड़ेंगे। हमें यहाँ पर बस इनको घी में रोस्ट कर लेना है और जब ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे तो फिर इनको भी हम बादाम के साथ ही निकाल लेंगे और अच्छे से इनको ठंडा कर लेंगे।
फिर बादाम और Makhana को दोनों को ही हम साथ में पीस लेंगे और इनका पाउडर बनाकर रख लेंगे। अब एक थोड़ी सी मेहनत वाला हमें काम करना है जिसमें हमें सेहत के फ़ायदे भरपूर मिलेंगे। आप देखिए, ये मैंने सूखा नारियल लिया है जिसे खोपरा और गोला भी कहा जाता है। इसको हम क्या करेंगे कि पहले तो कद्दूकस कर लेंगे और इसी का हमारे इस रेसिपी में इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि इसमें नेचुरल ऑयल्स हमें ज़्यादा मिलेंगे और ये हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करेगा और हमारे दिल के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये गुड फैट से भरपूर होता है। तो ये मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है। अब फिर से हम कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच भर के देसी घी डालेंगे। इस रेसिपी में टोटल मैंने आधा कप देसी घी का इस्तेमाल किया है, जो कि मैंने थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाला है। अभी यहाँ पर हमने इस तरह से घी को डालकर अच्छे से गर्म कर लिया है और फिर आप देखिए मैंने लिया है ये एक कप गेहूं का आटा। थोड़ा सा ये दरदरा पिसा हुआ गेहूं का आटा है, तो इसको हम घी में डाल देंगे और अच्छे से इसे पहले मिला लेंगे। हमें यहाँ पर आटे की अब अच्छे से भुनाई करनी है, तो धीमी आंच करेंगे गैस की और अच्छे से चलाते हुए इसको भुनेंगे। अगर आप चाहें तो इसको कम घी में बना सकते हैं, लेकिन कम घी में जब भी आटा भूनते हैं तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और टाइम भी काफ़ी लगता है। लेकिन अब क्योंकि आगे भी हमें इसमें घी का और इस्तेमाल करना पड़ेगा, तो मैं क्या करती हूँ कि इसमें थोड़ा सा घी और डाल देती हूँ और अच्छे से इसे इसमें मिला लेती हूँ। फिर इसके बाद आप देखिए हम लेंगे दो टेबल स्पून चने का सत्तू। इसे सत्तू का आटा भी कहते हैं। ये भुने हुए चने का पाउडर होता है जो कि हम इसमें डालेंगे और इससे हमारी सेहत को बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। तो इसे भी डालकर अच्छे से हम आटे की भुनाई कर लेंगे। हमें आटे को तब तक भुनना है जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए और पूरा जो घी है वो फिर से रिलीज़ ना हो जाए। मैंने यहाँ पर तकरीबन 12 से 15 मिनट तक अच्छे से धीमे आंच पर इसकी भुनाई कर ली है। और अब हम क्या करेंगे कि जो गोंद को पीसकर हमने उसका पाउडर बनाया है वो हम इसी में डाल देंगे और अच्छे से इसे मिला लेंगे। इससे हमें गोंद को अलग से भूनने की या तलने की मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आटे के साथ ही गोंद अच्छे से फूल जाएगा और फटाफट से हमारी ये हलवा रूपी दवाई बनकर तैयार हो जाएगी। फिर इसके बाद जिस कप से हमने आटा लिया है उस कप से हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे और अच्छे से इसे मिला लेंगे। इसमें पानी डालने से एक तो आटा फूल जाएगा और जो गोंद है वो इसमें अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगा। तो आप देखिए सारा पानी ये आटा पी गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि जो Makhana और बादाम का पाउडर हमने बनाया है वो हम इसमें डाल देंगे और क्योंकि ये तो पहले से भुना हुआ है, बस इसे हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। फिर जो खोपरा हमने कद्दूकस किया है वो हम इसमें डाल देंगे। मैंने इसमें एक कप कसा हुआ खोपरा डाल दिया है और अच्छे से इसको भी हम मिला लेंगे। और क्योंकि ये खोपरा हमने अलग से भुना नहीं है तो इसे हम इसी में मिला लेंगे और दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसकी भुनाई कर लेंगे। फिर बस ये जो हमने गुड़ वाला पानी बनाया है ये हम डालेंगे। तो इसको हम छलनी से छान कर डालेंगे ताकि गुड़ के जो भी इम्प्योरिटीज़ होगी वो निकल जाएगी। और सारा पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे।
अब आप देख सकते हैं कि ये जो Halwa है काफ़ी अच्छे से गाढ़ा हो गया है और शाइनी होने लगा है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें कुछ और चीज़ें डालेंगे इसको हेल्दी बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैंने ये एक टीस्पून अदरक का पाउडर लिया है, जिसको सौंठ का पाउडर या सूंठ का पाउडर भी कहते हैं। इसी के साथ साथ एक टीस्पून मैंने सफ़ेद मिर्च का पाउडर लिया है, इसे दखनी मिर्च भी कहा जाता है। इसका इस्तेमाल आप ज़रूर से करें क्योंकि ये आँखों की रोशनी के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। फिर इसके बाद एक टीस्पून हरी इलायची का पाउडर डाल देंगे। अब यहाँ पर एक और मसाला हम वो लेंगे जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। आप देखिए ये कुछ इस तरह का दिखता है, इसको इंग्लिश में नटमेग कहते हैं और जायफल के नाम से ये जाना जाता है। तो इसको हम क्या करेंगे कि घिसकर फ्रेश इसमें डालेंगे। तकरीबन दो चुटकी जितना हमें ये इसमें ऐड करना है। बस ये मसाले डालकर अच्छे से इसे मिला लेंगे और ढककर तीन से चार मिनट के लिए इसे धीमी आंच पर पका लेंगे ताकि ये Halwa अच्छे से घी रिलीज़ कर देगा। तो अब आप ये देखिए, स्वाद, सेहत और गुणों से भरपूर हमारा ये गोंद वाला Makhana halwa बनकर के बिल्कुल तैयार है। इसमें जितने ज़्यादा आपको फ़ायदे मिलेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्टी इसका स्वाद भी मिलेगा। आपने सिर्फ गोंद का Halwa खाया होगा, सिर्फ Makhana का Halwa खाया होगा। एक बार ये गोंद और Makhana का Halwa बनाकर ज़रूर खाएं क्योंकि ये आपकी सेहत के लिए डबल हेल्दी रहेगा। बस रोज़ थोड़ा-थोड़ा तीन चम्मच खाएं और ज़िंदगी भर तंदुरुस्त रहें। ये बच्चे, बड़े, बुज़ुर्ग सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और ऐसा भी नहीं कि आपको इसे रोज़-रोज़ बनाना पड़ेगा, बस एक बार बनाकर रख लीजिए और फ्रिज में ये बीस दिन तक आराम से चलेगा। तो जल्दी से इस मिठाई रूपी दवाई को आप भी बनाइए, खाइए, अपने परिवार को खिलाइए और सबको तंदुरुस्त रखिए। और फिर उसके बाद अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, सभी के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल ईट Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी ही रेसिपीज़ देखने को मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this healthy healthy halwa and thanks for watching Eat Yammiecious.